अग्नि बीमा। अब आप जानते हैं बच्चों की अग्नि जो है, अगर उसको देखें तो वो कितनी खतरनाक चीज़ भी है और कितनी ज़रूरी भी चीज़ है। तो एक स्टेटमेंट है जो सर लॉर्ड ब्रुक ने दिया है, उनके अनुसार अग्नि एक अच्छी सेविका भी है, किंतु एक बुरा स्वामी भी है। कुल मिलाकर के अगर हम इस स्टेटमेंट को समझें तो इस स्टेटमेंट के अनुसार कि यदि अग्नि पर नियंत्रण रखा जाए तो क्या होगा, उसका लाभ उठाया जा सकता है। लेकिन यदि अग्नि पर नियंत्रण नहीं रखा जाए या वो नियंत्रण के अगर बाहर हो जाए तो उसके भयंकर परिणाम सामने आ सकते हैं। आपने देखा होगा कि जब कहीं आग लग जाती है, कितने बड़ी-बड़ी फैक्ट्रीज जल जाती हैं, कितने बड़े-बड़े अपार्टमेंट्स जल जाते हैं, इवन मानव जीवन का भी कितना बुरी तरीके से अंत होता है। तो अग्नि जो है, अग्नि बहुत ही खतरनाक होती है और अगर इसे नियंत्रण नहीं कर पाया गया तो इसके भयंकर परिणाम सामने आते हैं। तो इन <clears throat> परिणामों से सुरक्षा पाने के लिए ही अग्नि बीमा का उद्गम हुआ या अग्नि बीमा सामने आई या अग्नि बीमा को उपयोग में लाया गया। अब अगर हम अग्नि बीमा का अर्थ समझें तो अग्नि बीमा से तात्पर्य उस अनुबंध से है जिसमें क्या होता है कि बीमा की जो कंपनी होती है एक नियत प्रतिफल के बदले में बीमाधारी को उसकी संपत्ति को निश्चित अवधि तक अग्नि द्वारा हानि पहुँचने पर पूर्व निश्चित धनराशि तक क्षतिपूर्ति करने का वचन देती है। इसका अर्थ ये हुआ बच्चों कि जो बीमा कंपनी है वो क्या करती है, एक पॉलिसी के अंडर या एक कॉन्ट्रैक्ट बनाती है जिसके अनुसार वो क्या होता है, एक निश्चित अवधि के लिए वो क्या तय करती है उसमें कि जो बीमाधारी है उसकी जो भी संपत्ति के लिए वह बीमा कराना चाह रहा है उसके बदले में एक लिमिटेड अमाउंट में वो प्रीमियम पे करेगा, यानी प्रतिफल हुआ ये। और उस स्थिति में वो क्या होगा, उस अवधि के लिए वह उस संपत्ति का अग्नि बीमा करेगी जिसके अंतर्गत यदि उस संपत्ति को अग्नि से किसी भी तरीके से नुकसान होता है तो उसके बदले में जो बीमा की रकम है उस बीमाधारी को देगी। ये क्लियर है? फिर आगे बढ़ते हैं, अग्नि बीमा की परिभाषा को देखते हैं।
जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, अग्नि बीमा की परिभाषा अगर हम देखें तो भारतीय अग्नि बीमा अधिनियम 1938 के अनुसार अग्नि बीमा अन्य बीमा के अतिरिक्त ऐसा बीमा अनुबंध है जो कि अग्नि अथवा अन्य ऐसे जोखिमों के विरुद्ध किया जाता है, जिसका उल्लेख अग्नि बीमा अनुबंध में हो। अब हम आते हैं अग्नि बीमा की प्रकृति पर, उनके बारे में चर्चा करते हैं और समझते हैं। पहला जो पॉइंट है वो कहता है लिखित अनुबंध यानी रिटन कॉन्ट्रैक्ट। जो अग्नि बीमा है या कोई भी बीमा है, हम अभी तक देख रहे हैं, वो एक रिटर्न कॉन्ट्रैक्ट होता है। दूसरा बिंदु इसमें लिखा है कि इसमें दो पक्षकार होते हैं, जैसे कि अभी तक मैं आपको बताते आई हूँ कि इसमें दो पार्टीज होंगी, एक जो होगा बीमा करता होगा, एक होगा बीमाधारी। इस तरीके से दो पार्टीज हो गई। फिर बात आती है बीमित राशि की वापसी ज़रूरी नहीं, repayment of sum assured not necessary. अब क्या होता है इसमें कि यदि अवधि में क्या हुआ कि उस संपत्ति को किसी भी प्रकार की अग्नि से हानि हुई तो उस संपत्ति की हानि के एवज में बीमा कंपनी क्या करेगी, उस बीमाधारी को पेमेंट करेगी या बीमा की रकम रकम देगी। लेकिन अगर उस अवधि में उस संपत्ति को किसी भी प्रकार की हानि नहीं होती तो क्या होगा, कोई भी पेमेंट नहीं होगा। वहाँ पे वो जो कॉन्ट्रैक्ट बनता है या बीमा का अनुबंध बनता है वो समाप्त हो जाता है। जो अगली प्रकृति कहती है वो है बीमा की अवधि, पीरियड ऑफ इंश्योरेंस। इसमें जो पीरियड ऑफ इंश्योरेंस होता है वो max to max one year या एक साल का होता है। इसके बाद हम देखते हैं पांचवा बिंदु जो कह रहा है यह एक क्षतिपूर्ति का सिद्धांत है, it is a contract of indemnity. जैसे कि आप कॉन्ट्रैक्ट ऑफ इंडेमनिटी पहले भी जान चुके हैं कि इसमें क्या होता है कि जो बीमा कंपनियां हैं वो कम अमाउंट, जिससे कि मतलब हम कह सकते हैं कि जो बीमा की रकम है वो कम से कम देने की कोशिश करती है। ऐसा कैसे होता है? मान लीजिए कि कोई व्यक्ति है, उसकी संपत्ति जिसका वो अग्नि बीमा करा रहा है, उस संपत्ति का जो वैल्यू है वो पचास हज़ार रुपये है, लेकिन वो क्या होता है, उसका बीमा कराता है तीस हज़ार रुपये का। अगर उसकी संपत्ति का इस ड्यूरेशन में क्या है, इस कालावधि में उसको आग लग जाती है या किसी प्रकार की हानि होती है तो बीमा कंपनी क्या करेगी, उसको कितना पैसा देगी, तीस हज़ार देगी कि पचास हज़ार देगी? तो बीमा कंपनी क्या करेगी, उसको तीस हज़ार देगी। ठीक है, इसी में अगर हम दूसरा देखें कि अगर इसी पचास हज़ार की संपत्ति का वह क्या कराता है, सत्तर हज़ार में बीमा कराता है, लेकिन जब उसका हानि होता है, मतलब वो संपत्ति जल के नष्ट हो गई, उस स्थिति में कंपनी क्या करेगी, उस व्यक्ति को सत्तर हज़ार ना दे करके पचास हज़ार देगी। तो इससे यह समझ में आता है कि यह क्षतिपूर्ति का सिद्धांत है। यहाँ पर जो बीमाधारी है किसी भी प्रकार का लाभ नहीं कमा सकता। आगे बढ़ते हैं, उसकी नेक्स्ट प्रकृति की ओर चलते हैं। जो अगली प्रकृति है वो कहती है केवल सुरक्षा तत्व, ओनली प्रोटेक्शन एलिमेंट। जैसे कि मैंने आपको बताया कि यहाँ पर जो बीमा की अवधि होती है एक वर्ष की होती है, और एक चीज़ मैंने आपको ये भी बताई थी कि इस अवधि के अंतर्गत यदि जो संपत्ति जिसका बीमा कराया गया है वो अग्नि लगने की वजह से नष्ट हो जाती है, तो जो बीमा की कंपनी है वो क्या करेगी, वो बीमाधारी को पैसे वापस करेगी या बीमा की रकम देगी। लेकिन इन केस उस ड्यूरेशन में उस संपत्ति को अगर कुछ नहीं होता तो वहाँ पे जो अनुबंध तैयार हुआ था वो समाप्त हो जाता है और बीमाधारी को किसी भी प्रकार का कोई रकम नहीं दी जाती। फिर बात आती है इंश्योरेंस शब्द का प्रयोग, use of the word insurance. अब बच्चों यहाँ पे अग्नि जब बीमा की बात करते हैं तो यहाँ एश्योरेंस शब्द का प्रयोग नहीं करते, यहाँ पे इंश्योरेंस शब्द का प्रयोग करते हैं क्योंकि यह जो है क्षतिपूर्ति के सिद्धांत पर कार्य करती है। फिर बात आती है समर्पण मूल्य की, यानी सरेंडर वैल्यू। अब क्या होता है कि यदि समय से पूर्व बीमा पत्र रद्द करने की दिशा में बीमा कंपनी बीमाधारी को कुछ ही धनराशि वापस नहीं करता, ये स्टेटमेंट कहता है। इसका मतलब ये है कि यदि कोई बीमाधारी है, उसने बीमा कराया है और वह चाहता है कि समय से पहले वो क्या करे, अपने जो बीमा है उसको समाप्त कर दे और चाहे कि वो पैसा उसको वापस मिल जाए, तो इस स्थिति में जो बीमा तो समाप्त हो जाएगा लेकिन जो बीमा की राशि है वो उसको वापस नहीं होगी। ठीक है, फिर अंतिम आता है व्यक्तिगत अनुबंध यानी पर्सनल कॉन्ट्रैक्ट। इसमें क्या होता है, जो सबसे बड़ा मुद्दा होता है कि किस तरह के व्यक्तियों पर ट्रस्ट किया जाए या किन व्यक्तियों का जो कहने पर बीमा, इस तरीके का अग्नि बीमा कराया जाए। यहाँ पे चरित्र की बात आती है। अग्नि बीमा कराने से पहले जो बीमा करता है या बीमा कर कंपनी के एजेंट हम बात कर सकते हैं, कह सकते हैं, ये जो एजेंट होते हैं वो अच्छी तरीके से निरीक्षण करते हैं कि जो व्यक्ति आया है जिसे अपनी संपत्ति का अग्नि बीमा कराना है उसका चरित्र कैसा है। यदि उसका चरित्र ठीक है तो उस स्थिति में वो क्या करता है, उस व्यक्ति के लिए अग्नि बीमा करने की कोशिश करता है या करके देता है। लेकिन इन केस अगर यह पाया जाता है कि वह व्यक्ति का चरित्र सही नहीं है तो वह बिल्कुल भी इस अग्नि बीमा के लिए मना कर देता है। क्योंकि बच्चों इसमें जो अमाउंट रहता है वो बड़ी मात्रा में रहता है और जो व्यक्ति, हो सकता है कई बार व्यक्ति क्या करते हैं, जानबूझकर इस तरीके का बीमा करवाएं कि अपनी प्रॉपर्टी का क्या करा लिया उन्होंने, बीमा करा लिया, अग्नि बीमा, और कुछ समय बाद उसी ड्यूरेशन में, उसी इंटरवल में जबकि बीमा के अंदर चल रही है वो संपत्ति, उसको आग लगा के नष्ट कर दिया। अब इससे क्या हुआ कि उसको वो संपत्ति नहीं चाहिए थी जिसने जानबूझकर आग लगा के नष्ट करी, लेकिन इससे नुकसान किसको हुआ? बीमा कंपनी को हुआ। तो इस तरह के चरित्र वाले व्यक्तियों से बचने के लिए यहाँ व्यक्तिगत अनुबंध की बात की गई है। तो बच्चों इस तरीके से आपने अग्नि बीमा को जाना, उसके कॉन्सेप्ट को जाना, उसके अर्थ को जाना, उसकी परिभाषा को समझा और साथ-साथ उसकी प्रकृति के कुछ बिंदुओं से उसको अच्छी तरीके से समझा है। अग्नि बीमा पत्रों की प्रकृति को जानने के बाद आइए अब हम देखते हैं कि अग्नि बीमा पत्रों के प्रकार क्या हैं, टाइप्स। तो जैसे कि आप स्क्रीन पर ये डिफरेंट टाइप्स ऑफ जो है अग्नि बीमा पत्र हम कह सकते हैं या विभिन्न प्रकार के अग्नि बीमा पत्रों को देख रहे हैं। हम इसे एक एक करके समझेंगे कि ये क्या करते हैं और इनके अंतर्गत किस तरीके के बीमे किए जाते हैं। पहला जो बीमा पत्र दिख रहा है आपको स्क्रीन पर, उसमें लिखा है कि औसत बीमा पत्र यानी एवरेज पॉलिसी। इसके अंतर्गत क्या होता है, जब बीमाधारी बीमा कराता है तो यदि उसको उस वस्तु की हानि होती है, इस अग्निपत्र के अंतर्गत क्या होता है, तो जो बीमित कंपनी है, जो बीमाधारी की हानि है, उसको बीमित मूल्य और गैर बीमित मूल्य के औसत के अनुपात में बांटती है, या हम कह सकते हैं औसत में बांटती है। और फिर क्या करती है, और जो केवल बीमित मूल्य है उसी का भुगतान किया जाता है। सिंपल सी बात है कि इसमें होता यह है कि जब भी किसी वस्तु का बीमा किया गया, इस बीमा पत्र के अनुसार उस वस्तु की हानि होने के बाद जो बीमा कंपनी है, ठीक है, वो क्या करेगी, इस वस्तु की जितने की बीमा कराई गई है उस मूल्य को और जितने का बीमा नहीं कराया गया है उस मूल्य को क्या करेगा, उसका औसत निकालेगा। हम इसे एक बहुत अच्छे उदाहरण से समझ सकते हैं। मान लीजिए एक वस्तु है जिसका मूल्य है साठ हज़ार रुपये, ठीक है। अब इस साठ हज़ार रुपये की जो वस्तु है उसका जो बीमित मूल्य है या उसका बीमा कितने में कराया गया, चालीस हज़ार रुपये में। अब इस साठ हज़ार रुपये वाली वस्तु की हानि होती तो बीमा कंपनी क्या करेगी, जो बीमित मूल्य है और जो अबीमित मूल्य, बीमित मूल्य क्या हुआ? चालीस हज़ार रुपये। तो साठ में से जब चालीस हज़ार रुपये बीमित मूल्य है तो अबीमित कितना बचा? बीस हज़ार रुपये। तो चालीस हज़ार और बीस हज़ार दोनों का औसत निकालेगी, तो बचा कितना? बीस हज़ार रुपये। ठीक है, तो अगर ऐसा होता है कि अगर जो है इस कंपनी को तीस हज़ार का नुकसान होता है मान लीजिए, या उस व्यक्ति को जिसकी वस्तु थी उसको इस वस्तु के एवज में तीस हज़ार का नुकसान होता है, तो वो कंपनी क्या करेगी, जो औसत निकला है बीस हज़ार रुपये वही क्षतिपूर्ति के रूप में देगी। ठीक है, पूरा क्षतिपूर्ति नहीं करेगी। तो अगर तीस में से अगर बीस हज़ार रुपये ही अगर बीमा की कंपनी उस व्यक्ति को उस बीमित वस्तु के हानि के रूप में देती है, तो जो दस हज़ार रुपये बचते हैं उसका वहन स्वयं बीमा करने वाले व्यक्ति को या बीमाधारी को करना पड़ता है। तो ये पहला प्रकार का बीमा हुआ जिसे हम औसत बीमा पत्र या एवरेज पॉलिसी कहते हैं। दूसरे प्रकार के जो बीमा पत्र है उसमें हम देखते हैं, उसमें क्या लिखा है कि निर्धारित मूल्य का बीमा पत्र। अब इसमें क्या होता है कि ये एक विशेष प्रकार का बीमा पत्र होता है। इसमें जब जिस समय बीमा कराया जाता है, अगर उस समय उसकी हानि को निश्चित नहीं किया जा सकता, तब जब बैठकर बीमा कंपनी के सदस्य और जो बीमाधारी है जब उस वस्तु का बीमा करते हैं, तब उस समय अनुमानतः क्या कर लेते हैं, उसके, उससे होने वाली हानियों को अनुमान लगाकर उसकी वैल्यू आंकते हैं और उस प्रकार से उसका बीमा करते हैं। ठीक है, और इसमें जो होता है क्षतिपूर्ति का सिद्धांत लागू नहीं होता है। जैसे कि मान लीजिए अगर हम आभूषणों को ही ले लें, ठीक है, सोने के आभूषण, चांदी के आभूषण, इसी तरह हीरे के आभूषण, पुस्तकें, तो इनका जो मूल्य है वो आज के डेट में अलग है, ठीक है, और दो साल बाद, पाँच साल बाद उनका वैल्यू जो है वो अलग हो जाएगा। तो क्या हम उनकी वैल्यू पाँच साल बाद कितनी होगी उसका सही अनुमान लगा सकते हैं? नहीं। हम क्या अप्रॉक्सीमेटली उसको वहाँ तक पहुँच सकते हैं, या हो सकता है हम वहाँ तक पहुँच भी ना पाएँ। लेकिन चूँकि हमें बीमा कराना है, क्योंकि हमें उससे होने वाली पूरी तरह की हानियों से बचना है, इसलिए हमें ये बीमा कराना है। तो हम इस तरीके का अगर बीमा कराते हैं तो हमें इसमें क्या पता चलता है कि जो बीमित कंपनी है और बीमाधारी है, चूँकि वो उसी समय उस वस्तु के होने वाली हानि को निश्चित नहीं कर सकते तो वो बैठ कर क्या करते हैं, जब बीमा कंपनी और बीमाधारी जब बीमा बनवाते हैं तो उस समय यह डिसाइड करते हैं कि इन फ्यूचर कितना लॉस हो सकता है, अगर इतना लॉस होगा तो कंपनी कितना बियर करेगी। ठीक है, तो ये जो है ये क्षतिपूर्ति के सिद्धांत को लागू नहीं करता, क्योंकि अगर क्षतिपूर्ति के सिद्धांत को लागू करेगा, उसमें मैंने क्या बताया था बच्चों आपको कि क्षतिपूर्ति के सिद्धांत में मैंने ये बताया था हमेशा क्या होता है कि जब भी बीमा कंपनी होती है वो कम से कम अमाउंट में क्या करती है, जो बीमाधारी है उसको पैसे देती है। लेकिन यहाँ ऐसा भी हो सकता है कि बहुत कम हो जाए, तो जिससे क्षतिपूर्ति हो ही नहीं पा रही, जितनी क्षति हुई है वो उसकी पूर्ति हो ही नहीं पा रही है ना। तो क्षतिपूर्ति का सिद्धांत यही होता है। आगे बढ़ते हैं, जो तीसरा हमारा औसत बीमा पत्रों के प्रकार में तीसरा प्रकार है वो कहता है विशिष्ट मूल्य का बीमा पत्र यानी स्पेसिफिक पॉलिसी। अब ये जो बीमा पत्र होता है एक विशिष्ट प्रकार का बीमा पत्र होता है। इस बीमा पत्र की जो रकम होती है उसमें क्या होता है कि जैसे हमने औसत बीमा पत्र में देखा कि औसत औसत निकाला जाता है किसका, बीमित मूल्य का और अबीमित मूल्य का। इसमें क्या जाता है कि विशिष्ट मूल्य तय कर लिया जाता है और उसी हिसाब से जो बीमित कंपनी है वो क्षतिपूर्ति का भुगतान करती है। इसके बाद आता है खुला तथा चल बीमा पत्र यानी ओपन और फ्लोटिंग पॉलिसी। इसमें किस तरीके के बीमे किए जाते हैं कि जिन माल का दैनिक प्रयोग किया जाए, ठीक है, या माल की मात्रा में हमेशा परिवर्तन होता रहे, तो इस प्रकार के की जब बात आती है तब वहाँ पर खुला तथा चल बीमा पत्र यूज़ किया जाता है या इस तरह की पॉलिसी कराई जाती है। हम आगे बढ़ते हैं, इसके बाद आता है व्यापक बीमा पत्र, कॉम्प्रिहेंसिव पॉलिसी। अब इस तरीके के बीमा पत्र में जब बीमाधारी को उसकी वस्तु को अगर भूकंप से हानि हो रही है, अग्नि से हानि हो रही है, विद्युतपात से हानि हो रही है, यदि चोरी से हानि हो रही है, या किसी भी प्रकार से क्षति हो रही है, तो इन अलग-अलग प्रकार से उनकी वस्तुओं को होने वाली हानियों से बचाने के लिए क्षतिपूर्ति का वचन दिया जाता है। तो ये है व्यापक बीमा पत्र यानी कॉम्प्रिहेंसिव पॉलिसी। फिर नेक्स्ट प्रकार जो आता है वो कहता है अतिरिक्त जोखिम का बीमा पत्र। अब देखिए बच्चों, ये जो है एडिशनल रिस्क पॉलिसी, इसमें क्या होता है, इस बीमा पत्र को दो भागों में बांटा जाता है। पहला भाग जो होता है उसमें न्यूनतम स्टॉक सीमा की बात की जाती है और जो दूसरा भाग होता है जब उसमें जो माल होता है वो न्यूनतम न्यूनतम स्टॉक सीमा से अधिक हो जाता है, तब इस प्रकार का बीमा पत्र तैयार किया जाता है। तो जो पहली स्थिति थी न्यूनतम स्टॉक सीमा, जब उसमें बीमा पत्र तैयार किया जाता है तो उस तरह के बीमा पत्र को कहा जाता है प्रथम जोखिम का बीमा पत्र, ठीक है। और जो हम दूसरे प्रकार का बीमा पत्र तैयार करते हैं उसे हम कहते हैं अतिरिक्त जोखिम का बीमा पत्र। फिर अगला है बीमा पत्र में लिखित क्षति के फलस्वरूप अतिरिक्त हानि का बीमा पत्र, यानी कंसिक्वेंशियल लॉस पॉलिसी। अब क्या होता है कि जो बीमा का कॉन्ट्रैक्ट बनता है, जैसे कि आप जानते हैं बीमा एक प्रकार का अनुबंध है जो कि बीमाधारी और बीमाकर्ता के बीच में बनता है। तो इस प्रकार के अनुसार जैसे इसमें लिखा है कि बीमा पत्र में लिखित क्षति के फलस्वरूप अतिरिक्त हानि का बीमा पत्र, ये स्पष्ट तौर पर बता रहा है कि बीमित पॉलिसी में जो लिखा है क्षति इतनी पूर्ति की जाएगी, लेकिन साथ ही साथ उसको इन फ्यूचर होने वाले लॉसेस से भी ये बचाते हैं ये पॉलिसी। जैसे कि हम फॉर एग्जांपल या उदाहरण के लिए यह ले सकते हैं कि मान लीजिए किसी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट में, ठीक है, क्या हुआ कि आग लग गई, तो जिससे उसका पूरा स्टॉक ख़त्म हो गया, तो इससे जो लॉस है वो किसको हुआ, हानि किसको हुई, मैन्युफैक्चरर को। अब जब मैन्युफैक्चरर को जब हानि हो गई है तो उसका व्यवसाय धीमा पड़ जाएगा कुछ समय के लिए, तो तब तक की हानि को वहन करने के लिए कौन क्षतिपूर्ति करेगा या कौन मदद करेगा, ये बीमा पत्र मदद करते हैं। आगे बढ़ते हैं हम, फिर अगला जो प्रकार है वो कहता है पुनर्स्थापना बीमा पत्र। ये जो होती है इसमें जब भी कंपनियों की जो संपत्तियां नष्ट हो जाती हैं उनको फिर से पुनर्स्थापित करने के लिए इस तरह के बीमा पत्रों का उपयोग किया जाता है। इसके बाद अगला प्रकार है विस्तृत बीमा पत्र यानी ब्लैंकेट पॉलिसी। इसमें जो होता है स्थायी व चल संपत्तियों के लिए ही एक ही बीमा पत्र कराया जाता है, दोनों तरह की संपत्तियों के लिए, ठीक है, अलग-अलग नहीं होगा, एक ही बीमा पत्र कराया जाएगा। और अंतिम जो है प्रकार वो कहता है मार्ग बीमा पत्र, ट्रांजिट पॉलिसी। जब भी किसी वस्तु को एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाया जाता है तो उससे होने वाली हानियों से बचाने के लिए इस प्रकार का बीमा पत्र कराया जाता है कि ताकि जो भी मार्ग में उस वस्तु को हानि होगी तो उसकी भरपाई कहाँ से की जाएगी, इस पॉलिसी से की जाएगी। और इन सभी पॉलिसियों में क्या किया जाता है, बीमित कंपनी को एक निश्चित मात्रा में जो कि बीमा करने के समय अनुबंध तैयार किया गया है उस अनुसार क्या किया जाएगा, बीमाधारी द्वारा बीमा कंपनी को प्रीमियम दिया जाएगा। तो इस तरीके से आपने बच्चों अग्नि बीमा पत्रों के प्रकार को जाना।
आइए अब हम देखते हैं कि अग्नि बीमा अनुबंध के आवश्यक लक्षण या तत्व क्या हैं, जिसे हम इंग्लिश में कहते हैं एसेंशियल्स और characteristics of a fire insurance contract. जैसे कि बच्चों, हमने सिद्धांत में बहुत सारे सिद्धांत जाने। जब हमने बीमा प्रारंभ किया था उसी समय हमने लगभग सात से आठ सिद्धांतों की चर्चा की थी। उन्हीं में से कुछ सिद्धांतों को एज ए कैरेक्टरिस्टिक्स या हम कह सकते हैं उसके लक्षण या तत्व के रूप में हम अग्नि बीमा अनुबंध में देखेंगे। तो जो पहला आप स्क्रीन पर तत्व या एलिमेंट देख रहे हैं या एसेंशियल या कैरेक्टरिस्टिक्स हम बोल सकते हैं, वो कहता है बीमा योग्य हित यानी इंश्योरेबल इंटरेस्ट। जैसे कि आपको पहले भी बताया गया है कि बीमा योग्य हित क्या है, कि बीमा उसी सिनेरियो में कराया जाता है या उसी बेसिस पे होता है कि जब जो बीमाधारी है उससे बीमित वस्तु का या जिनका बीमा कराया जाना है उसकी जो है सुरक्षा से उसको लाभ हो, और यदि बीमित वस्तु या बीमित व्यक्ति को अगर कुछ होता है तो बीमाधारी को उससे हानि हो। तो इस प्रकार के लक्षण जब पाए जाते हैं तभी ये जो है बीमा योग्य हित वाला जो कैरेक्टरिस्टिक्स है या इंश्योरेबल इंटरेस्ट वाला जो लक्षण है ये सामने आता है और तभी अग्नि बीमा अनुबंध पॉसिबल है। मैंने एक आपको उदाहरण बताया था कि जब पति पत्नी एक साथ थे तो क्या हुआ, उन्होंने पति ने अपने पत्नी के लिए क्या कराया, एक इंश्योरेंस कराया, लेकिन लेटर ऑन क्या हुआ कि उन दोनों के बीच डिवोर्स हो गया। तो अब जब बाद में डिवोर्स के बाद उसकी पत्नी की मृत्यु के बाद जो फंड मिलना चाहिए बीमा कंपनी से या जो बीमा की रकम मिलना चाहिए, क्या वो उसके पति को मिलेगी? नहीं, क्योंकि उसके मृत्यु से उस पति को कोई हानि नहीं हो रही। उसी प्रकार अगर हम देखें कुछ उदाहरण तो वो इस प्रकार भी हो सकते हैं कि अगर कोई व्यवसायी है तो उसकी फैक्ट्री से उसको क्या लाभ मिलता है, ठीक है। उसके बाद किसी कोई स्वामी है उसकी संपत्ति से क्या, यदि किसी व्यक्ति का मकान है तो उससे उसका क्या लाभ है, साथ ही साथ एजेंट का अपने मालिक से होने वाला क्या लाभ है, साझेदार का साझे की संपत्ति से क्या लाभ है, और साथ ही साथ स्वयं बीमा कंपनी का पूर्व बीमा की गई संपत्ति से क्या लाभ है। तो इस तरीके के सिचुएशंस में ये जो पहला लक्षण है वो सिद्ध होता है, यह स्पष्ट होता है। हम दूसरे लक्षण की ओर बढ़ेंगे। दूसरा लक्षण कहता है कि परम सद्विश्वास का सिद्धांत, अटमोस्ट गुड फेथ। जैसे कि आप जानते हैं कि आ, मैंने पहले भी बताया था कि इस सिद्धांत के अनुसार क्या होता है कि बीमाधारी तथा बीमाकर्ता दोनों को ही एक दूसरे के साथ एकदम फेयर गेम खेलना चाहिए। मतलब एकदम ट्रस्ट वाली बात है यहाँ पर, सद्विश्वास की बात है कि सारी चीज़ें क्लियर कट एक दूसरे को साफ-साफ बता देनी चाहिए। अब अगर हम अग्नि बीमा अनुबंध की बात कर रहे हैं तो इसके अंतर्गत एक बीमाधारी को क्या बताना चाहिए? जब बीमाधारी जो है बीमा करवाने जा रहा है या बीमा कराने की कोशिश कर रहा है तो उस समय जब कॉन्ट्रैक्ट बन रहा है उससे पहले उसे एजेंट को क्या बताना है या बीमाकर्ता को क्या बताना है कि जिस भी वस्तु का वह बीमा करा रहा है, मान लीजिए वो मकान का बीमा करा रहा है आपने, ठीक है, तो उस मकान का निर्माण कब हुआ, ठीक है, उसके निर्माण के बाद अब उसकी स्थिति क्या है, ये सारी चीज़ें उसको एट अ टाइम जब उसका बीमा हो रहा है वो सारी चीज़ें उस एजेंट को या बीमाकर्ता को बतानी चाहिए। साथ ही साथ बीमाकर्ता को बीमा करते समय अभी की पोजीशन में या आज की स्थिति में जो हम मकान का एग्जाम्पल देख रहे थे, मकान का अगर बीमा कराया जाता है तो उसको फ्यूचर में क्या बेनिफिट्स मिलेंगे, कितना फंड मिलेगा, इस जो पॉलिसी है उसमें क्या क्या नॉर्म्स आएंगे, कौन-कौन से रूल्स आएंगे, किस बेसिस पे उसको फंड मिलेगा, कौन से ऐसे रीजंस या कारण होंगे जिस वजह से उसको फंड नहीं मिलेगा, ये सारी चीज़ें क्लियर कट बीमाकर्ता को भी बीमाधारी को बता देनी चाहिए। मतलब ये जो सिद्धांत है परम सद्विश्वास का सिद्धांत यहाँ पे सिद्ध होता है कि दोनों जो पक्ष हैं उनको एक दूसरे से निष्पक्ष रूप से, स्पष्ट रूप से सारी चीज़ों को बताना चाहिए। अगला जो हमारा लक्षण है वो कहता है व्यक्तिगत अनुबंध यानी पर्सनल कॉन्ट्रैक्ट का सिद्धांत। जैसे कि आपको पता है कि व्यक्तिगत अनुबंध या पर्सनल कॉन्ट्रैक्ट में क्या होता है, जो भी कंपनी है वो अग्नि बीमा केवल उन लोगों को देती है जिन पर वो पूरा ट्रस्ट करती है, ठीक है। मतलब यहाँ पे उनके कैरेक्टर यानी चरित्र की बात आती है कि वो उस कंपनी को या इंश्योरेंस कंपनी को इन फ्यूचर धोखा देने की कोशिश नहीं करेंगे। तब यहाँ पर जो होता है व्यक्तिगत अनुबंध की बात आती है। और इन केस मान लीजिए एक सिचुएशन ये भी आती है कि जो बीमाधारी है और अपने बीमा का हस्तांतरण वह किसी और को करना चाह रहा है, तो इस स्थिति में अगर बीमा कंपनी चाहे तो इस हस्तांतरण को रोक सकती है और न मानने पर क्या हो सकता है, ये बीमा रद्द या वॉइड हो सकता है।
ठीक है बच्चों, हम आगे बढ़ते हैं। जो अगला लक्षण है वो कहता है कि क्षतिपूर्ति का सिद्धांत, प्रिंसिपल ऑफ इंडेमनिटी। इसमें मैंने पहले भी आपको उदाहरण समझाया था, इसके पहले भी कि क्षतिपूर्ति का सिद्धांत क्या है। कुल मिलाकर के जो बीमा कंपनी होती है, जितनी क्षति होगी वह उसकी पूर्ति करने की कोशिश करती है, लेकिन उसमें भी उसका यह प्रयत्न होता है कम से कम फंड जो है वो बीमाधारी को दे। हम आगे बढ़ते हैं अगले लक्षण की ओर, और अगला लक्षण कहता है अधिकार समर्पण का सिद्धांत, प्रिंसिपल ऑफ सब्रोगेशन। जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि इसमें क्या होता है, बीमाधारी को जब भी कोई नुकसान होता है तो जैसे ही वो क्या करता है, बीमाकर्ता को इसके बारे में इंफॉर्मेशन देता है या सूचना देता है, और जो बीमा करता है अपनी सारी प्रोसेस को कंप्लीट करने के बाद, प्रोसेस में क्या-क्या आएगा, इन्वेस्टिगेशन आएगा, इन्वेस्टिगेशन के बाद पेपर वर्क आएगा, और जैसे ही बीमा करता क्या होता है, उस, जो जिस वस्तु की हानि हुई है उसको टेक ओवर करता है इन सारी प्रोसेस में, तो वहाँ पर क्या होता है, बीमाधारी का जो अधिकार है वह समाप्त हो जाता है। अगर इस स्थिति में अगर बीमाधारी यह सोचे कि हम जो है इंश्योरेंस कंपनी से भी बीमा का रकम ले लेंगे, साथ ही साथ जो चीज़ें हानि होने से बच गई हैं उनको हम दोबारा बेचकर या किसी तरीके से उसका लाभ उठा सकते हैं, तो यहाँ पर ये पॉसिबल नहीं हो पाएगा। यही इस सिद्धांत के अंदर बताया गया है। जो अगला लक्षण है वो कहता है हानि को न्यूनतम करने का सिद्धांत, Principle of mitigation of loss जिसे हम इंग्लिश में कहते हैं। इसका सीधा सा फंडा यही है कि जब भी किसी वस्तु की हानि हो रही है जिसका बीमा हो चुका है, तो बीमाधारी को हमेशा यह प्रयत्न करना चाहिए कि कम से कम उसकी हानि हो सके या उसकी हानि होने से हम किस प्रकार बचाएं, उसे यह पूरी कोशिश करनी चाहिए। यदि इस तरह की कोशिश अगर इन्वेस्टिगेशन में नहीं पाई जाती जो कि बीमा करता या इंश्योरेंस कंपनी के द्वारा किया जाएगा, तो उस स्थिति में क्या होगा, जो बीमा कंपनी है वो क्या करेगी, इस जो इंश्योरेंस पॉलिसी है उसको वॉइड कर देगी, ठीक है। और यह पाया जाता है कि नहीं, जो बीमाधारी है उसने पूरी कोशिश की थी कि इस वस्तु को हानि से बचाया जा सके, तो इस स्थिति में जो बीमा की रकम है वो क्या कर दी जाएगी, बीमा की रकम बीमाधारी को दे दी जाएगी। जो अंतिम एसेंशियल्स या कैरेक्टरिस्टिक्स या हम हिंदी में इसे लक्षण कहते हैं, वो अंतिम लक्षण कहता है कि निकटतम कारण का सिद्धांत यानी प्रिंसिपल ऑफ प्रॉक्सिमिटी कॉज। अब बच्चों इसमें कैसे मैंने आपको लास्ट में सिद्धांत में बताया था कि इसमें जो निकटतम सिद्धांत है उसको ही मुख्य मानकर जो बीमा कंपनी है वो बीमा की रकम देती है या नहीं देती, दोनों ही चीज़ें होती हैं। तो जो अंतिम कारण है जिम्मेदार होता है कि बीमाधारी को बीमा की गई रकम का जो है उसको देनदारी होगी या नहीं होगी। तो बच्चों इस तरीके से हमने अग्नि बीमा अनुबंध के आवश्यक लक्षणों को जाना।